इस चलन का मतदान हुआ नहीं, उसके पहले EVM को लेकर कॉंग्रेस ने बीजेपी के उपर सवाल उठा दिये उदर बीजेपी ने था तरुण चुग ने कॉंग्रेस पर पलटवार किया, ये का कि चुनाव में अपनी हार देखकर कॉंग्रेस परेशान है चुनाव योग को जो के एक सवधानिक संस्ता है, उसे बदनाम करने का प्रयास किया जाए ये कांगरेस की हिताशा है, नराशा है, जबकि इसी EVM ने करनाटका में आपको जिताया आज पंजाब में विपक्ष की सरकार है, दिल्ली में विपक्ष की सरकार है, तामिलाड में विपक्ष की सरकार है, केरल में विपक्ष की सरकार है, ये सभी सरकारे इसी EVM की बदोलग बनी हैं, पर प्रिंका गंदी जी अगर हार है, हार हो रही है, करारी हार हो रही है, तो मान लीजिए आंगन टेड़ा कहने से कोई मानेगा नहीं क्योंकि सबको पता है कि कांगर्स को नाच नहीं आता है हमारी दो हफते पहले तक इंटर्नल रिपोर्ट्स पता जो चल रही थी संग और बीजेपी के आंकलन से एकस असी पर बीजेपी थी बीजेपी निरंतर गिरती जा रही है डेल सो पार होने के लाले पड़े हुए बीजेपी भले सारव Vaccinik रूप से कुछ भी कहे पक्ष चुनाओं का मतलब होता है मीडिया में, संसाधनों में, संस्थाओं का निशपक्ष होना एक election commission निश्पक्ष संस्ता है जितनी बार वो हमें गलत के लिए अगर हड़का है तो उतनी बार बीजेपी को हड़का है मोदी जी का मीडिया जितना उनको दिखा है थोड़े विपक्ष के नेताओं को भी दिखा दे हमारी भी बात को पहुँचा है निश्पक्षता इसको कहते हैं और यह बिल्कुल सच है कि निश्पक्ष चुनाव अगर हो जाए तो लाले पड़े हैं डेर सो क्रॉस होने के बीजेपी के और मैं कॉंगरस ने था शची थरूर नलोक सबा चुनाव में बीजेपी की बड़ी हार का दावा कर दिया है उन्होंने एका है कि मुझे सौफ फीसद ही अकीन है कि इस बार बीजेपी तीन सो सीट के असपास भी ने जीत पाएगी और वही तेलंगाना के मुख्यमंत्री डेवंत रेड़ी ने बड़ा बयान देते में कह दिया है कि अगर बैलेट पेपर से चुनाव हुआ तो राहूल गांदी देश के प्रदान मंची बनेंगे रेवंत रेड़ी ने आगे ये भी का कि दुनिया भर में बैलेट पेपर से चुनाव हो रहे हैं सर्व भारत में इवियन से बरोसा उच चुका है हुआ है स्काइड का प्राइप मिनिस्टर होने वाले प्राइप मिनिस्टर राहिलèces उच्वेल आप अब antama प्रजै प्राइप मिने दिनों में टरोट इस पर दिना यह जानो केरला तरकी के लिए सौथ तरकी के लिए इसलिए हम लोग राहूल गांदी जी को प्रदान मंत्री बनाना चाहरे है। कानेक्टिविटी पहुंची। में मारी गई थी गोली अस्पताल में हुई मौद। सल्मान खान के गर पारिंग मामले में मुंबाई पुलिस की क्राइम रांच का पढ़ना फार्सूत्रों के मुताबिक शूटर्स को पारिंग के ठीक पहले दी गई थी पिस्टॉल। लौरस बिश्णोई के भाई अनमोल बिश्णोई ने डराने के लिए करवाई थी पारिंग। ग्रिमंत्री अमिच्छा आयम दाबाद गांधी नगर में करेंगे मेगा रोडशो दिन में तीन बाग में होगा रोडशो रात में अमिच्छा करेंगे जनसबा को सभोदेत 19 सप्रेल को भरेंगे नमांकर। पहले टरण के मतदान के पहले शुरू हुआ ईवियम पर घमासान कॉंग्रेस की प्रियांका गांधी ने दावा किया कि ईवियम में गडबड़ी ना हो तो बीजेपी 180 से कम पर सिमट जाएगी। बीजेपी ने किया पलटवार, तरुन चुक ने कहा गांधी परिवार हार देखकर हताशा और निराशा में इवियम पर चीकरा पोड़ रहा है। महाकोश, कच्ची घानी सरसुतेल और रिफाइंट सोयबी नॉयल, चुनो सही। पंजाब में आचार सनिता लागू होने के बाद, अलग-अलग जांच एजिंसियों ने मिलकर करीब 244 करोड रुपेज अप करने का दावा किया। पता गया कि इनमें कैश, शराब, ड्रग्स और दूसरी कीमती चीज़ें शामिल ने है। इधर उत्तरप्रदेश के मेरट में आरेलडी अध्यक्स जैन चौधरी की एक रैली में बीजेपी और आरेलडी के कारेकरता आपस में भिड़ गये। पता गया कि ये पूरा भवाल तब हुआ जब बीजेपी के कारेकरता ने जैन चौधरी से मिलने के लिए मंच पर जाने की कोशिश की। उसी दोरान आरेलडी के कुछ कारेकरताओं ने उसका विरोध किया। हाला कि बाद में किसी तरह वो वहां से निकल गया। लेकिन तब तक मार्पीट का एक वीडियो सोशल मीडिया पर वारल होगी। इस लोग सबा चुनाव में आरेलडी बीजेपी के साथ मिलकर चुनाव लड़ रही है। बीजेपी के साथ गडबंधन में आरेलडी को दो सीटें बिजनौर और बागपत मिली है। उदर असम के मुख्यमंतरी हिमंत बिश्व सर्वा ने राहूल गांधी और प्रियंका गांधी को अमूल बेबी बोल दिया। के इस वयान पर सियासी बवाल चड़ गया। दो दिन पहले प्रियंका गांधी असम के जोरहट गई थी। वहां पर उन्होंने कॉंग्रेस प्रत्याशी गौरव गोगई के लिए वोट के अपील की थी। और हिमंध बिस्व सर्मा से इसी बारे में सवाल पूछा गया। जवाब में उन्होंने प्रियंका और राहुल को अमूल बेबी बोल दिया। और दोनों पर तंसकसा। सियासत में अमूल बेबी बोलने का मतलब यह होता है कि किसी नेता को जरूरत से ज़्यादा सुविधाएं दी गई हैं और उसमें असल मुद्दों की समझ की कमी है। यही वज़े रही कि असम के मुख्यमंत्री के बयान पर कॉंग्रेस बढ़क गई। प्रियंका गांधी के जोरहाट में परचार के बाद असम की सियासत गरमाई हुई है। खबर है कि राहूल और प्रियंका वहाँ परचार में बड़ चड़कर इससा ले सकते हैं। और इसी बारे में असम के CM से सवाल पूछा गया था, इसके बाद वहां बवाल मच गया दिल्ली हाई कोट में एक याचिका डाल कर मुख्यमंतरी अर्विन केजरिवाल को ज़्यादा सुविधाएं देने की मांग की गई दिल्ली हाई कोट में एक जनहित याचिका दाखिल की गई इस याचिका के जरीए कोट से ये अपील की गई कि तिहार जेल में आर्विन केजरिवाल को जरूरी सुविधाएं दी जाएं ताकि वो मुख्यमंत्री के रूप में काम करना जारी रख सकें हालकि कोट ने इस पर सुनवाई की तारीख तै नहीं की समाजवादी पार्टी के स्टार प्रचारक अताउर रह्मान ने चुनाव प्रचार के दोरान उत्तर प्रदेश की बरेली लोगसबा सीट से बीजेप्य उम्मीदवार छत्रपाल गंगवार को लेकर विवादास पत बयान दे दिया जम्मु कश्मीर के कटवा में केंदरिय मंत्री जितेंदर सिंग के रोड शो के तौरान सडक से गुजर रहे एक स्कूटर में अचानक आग लग गई कुछी देर में वो स्कूटर जलकर राक हो गया इसकी वज़े से रोडशो को रोकना पड़ गया अलकि ये आग कैसे लगी इसका पता नहीं चल पाया जितेंदु सिंग उधंपुर लोकसवा सीट से बीजेपी उम्मीदवार है कर दो कुछी देर में वो गया